जोड़ों की बात आम जनों के साथ कारिक्रम को आगे बढ़ाते हुए शनिवार की सुबा धनबात के गांधी सेवा सदन सेक बाइक रैली निकली इस रैली का निर्तित्तो वरिये कॉंग्रेस नेता अशोक कुमार सिंग कर रहे थे गांधी सेवा सदन में गांधी जी की प्रतिमा पर माले आरपन करने के बाद ये रैली अपने गंतब की ओर निकली रैली कोबर ये कांगरस नेता अननत नात सिंग अरुन कुमार सिंग ने हरी जंडी दिखा कर रवाना किया ये रैली धनबाज से तो निकली है और निर्सा सिंद्री चंदन क्यारी चास बुकारो जरिया होते हुए देर शाम को वापस गांधी सेवा सदन लोटेगी इसके पहले ये रैली 180 किलोमेटर की यातरा पूरी करेगी इस वेच शुकरवार को राहुल गाने की सानसदी खत्म होने के मामले में सुप्रिम कोर्ट का स्टेया गया उसके बाद तो इस रैली को असत्ते पर सत्ते की जीत का बिज़े प्रतीक भी मान लिया गया रैली में बड़ी संख्या में कॉंग्रेसी मौजूद रहें उनका उस साहथ चरम पर था मौके पर बरिये कॉंग्रेसी निता अशोक सिंग ने कहा कि इस रैली के जरिये आम जनों को ये बताया जाएगा कि कॉंग्रेस सहीत भारत के 26 प्रगतिशील दलो के नेता संभिधान के नहीत भारत के विचार की रक्षा के लिए द्रड़ संकल्प लिये हैं हमारे गण तंतर के चरिते पर भाजपा बेऊस्तित धंग से हमला कर रही है देश के इतिहास सबसे महत्तपूर्ण मोड़ पर है मारते समिधान के मूल भूत स्तंब को धरनिर पेक्ष लोक तंतर आर्थिक संपर्भुता समाजिक नयाय को खतरनाक धंग से कमजोर किया जा रहा है मनिपूर को तबाह करने वाली त्रासदी पर गंभीर चिंता व्यक्त करने की जरूरत है शुकरवार को राहूल गांदी के मामले में सुप्रियम कोर्ट कर स्टे कॉंग्रेसियों में और भी उत्साह भर दिया है और कॉंग्रेसी काफी जोश और खरोश में दिख रहे है कॉंग्रेस के हरे कारकता के जुबान पर यही बात है कि सत्य को दबाया और छुपाया नहीं जा सकता है बोकारो से बिजय आनंद की रिपोर्ट और राहुल गांदी जी की जो सजा थी उस पर सुप्रिम कोर्ट द्वारा रोक लगा दिया गया तो हम लोगों की फुसी और दुगनी हो गई राहुल जी का संदेश लेकर के हम लोग हर जन तक जा रहे हैं न फरत छोड़ो भारत जोड़ो अज कहां से कहां तक रैली निकल नहीं है निर्षा होते हुए निर्षा बलियपूर सिंदरी बोकारो होते हुए जरिया जाएंगे जरिया से वापस दन बाद में ये रैली समात होगी